Welcome back in my channel. आज की वीडियो में हम देखने जा रहे हैं कि YouTube का channel artwork कैसे create करते हैं। Channel artwork है क्या और उसको कैसे फ्री ऑफ कॉस्ट बनाया जा सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, मैं अपने YouTube channel के ऊपर हूँ और ये जो पिक्चर आप देख रहे हैं इसको channel art बोलते हैं, इसको चैनल का बैनर भी बोलते हैं। ये हम कैसे बनाएंगे इसको हम इस वीडियो में जानेंगे। ये जो आप लोगो देख रहे हैं ये लोगो भी पार्ट ऑफ channel art है और इसको कैसे बनाया जाता है इसको भी इस वीडियो में हम देखेंगे। इस वक्त मैं snaapa.com के ऊपर हूँ। snaapa.com आपको ये सहूलत देती है कि आप बहुत से डिफरेंट artworks create कर सकते हैं। नॉर्मली जब हम YouTube का artwork create करते हैं तो हमें मुश्किल ये आती है कि इसका हमें साइज़ जो है वो create करना पड़ता है और नॉर्मली पिक्चर बहुत बड़ी होती है जो कि टीवी या आईपैड के साइज़ की होती है और mobile में इसको देखना बहुत मुश्किल होता है। स्नैपा ने इसको बहुत आसान कर दिया है। आइए देखते हैं कैसे। तो snaapa.com के ऊपर जब आप इसकी वेबसाइट के ऊपर जाएंगे, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसके बाद आप YouTube channel art के ऊपर क्लिक करेंगे। YouTube channel art पे क्लिक करने के बाद आपको बहुत से टेम्पलेट मिलेंगे। आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से या अपनी पसंद के हिसाब से टेम्पलेट सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं ये टेम्पलेट सेलेक्ट करता हूँ। जैसे ही आप ये टेम्पलेट सेलेक्ट करेंगे एक एडिटर ओपन हो जाएगा जिसमें आप इस सारे टेम्पलेट को चेंज कर सकते हैं। इसका टेक्स्ट चेंज कर सकते हैं, पोजीशंस चेंज कर सकते हैं, इसमें और artwork डाल सकते हैं, शेप्स डाल सकते हैं, पूरा बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं। जो आप चाहें इस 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 टेम्पलेट के साथ आप कर सकते हैं। ये एरिया जो आप देख रहे हैं, नॉर्मली ये एरिया आपके mobile में विजिबल होता है। इसके बाहर का एरिया जो ये एरिया है ये बिग स्क्रीन्स के लिए लैपटॉप्स और टीवीज में डिस्प्ले होता है और ये एरिया जो मैक्सिमाइज एरिया है ये आपके टैबलेट के लिए डिस्प्ले होता है। तो नॉर्मली जब हम artwork बनाते हैं किसी और टूल से, आ, मुश्किल ये आती है कि हमारा हमें ये एरिया फाइंड आउट करना बहुत मुश्किल होता है नॉर्मल टूल से, और स्नैपा ने ये काम बहुत आसान कर दिया है। हम इजीली इसके अंदर create करके उसको अपने mobile में टेस्ट कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये जो आप टेक्स्ट देख रहे हैं इसको हमने चेंज करना है तो हम इस पर डबल क्लिक करेंगे और इस पर अपने चैनल का नाम लिखेंगे। जैसे अगर मेरे चैनल का नाम फैशन है तो मैं इस पर फैशन लिख दूंगा। अगर मैं चाहूँ मैं इसका स्टाइल भी चेंज कर सकता हूँ यहाँ से, जैसे आप देख रहे हैं। इसका टेक्स्ट का साइज़ बढ़ा सकता हूँ, कम कर सकता हूँ, इसका कलर भी तब्दील कर सकता हूँ। जैसे कि अगर मुझे इसका कलर लाल करना है, हरा करना है या ब्लैक करना है, ये सब चीज़ें मैं यहाँ से चेंज कर सकता हूँ।
इसके बाद अब ये देख रहे हैं जैसे इन्होंने artwork लगाया, ये एक टेक्स्ट फील्ड है और ये इसके पीछे एक शेप लगी है। तो इसको देखते हैं कि ये artwork कैसे क्रिएट किया जा सकता है। तो अगर आपने खुद अपनी शेप क्रिएट करनी है तो आप इसे शेप्स पे क्लिक करेंगे। इसके बाद डिफरेंट शेप्स मिल जाएंगी आपको। ये वो शेप्स हैं जो कलर फिल्ड होंगी और ये वो शेप्स हैं जिनके अंदर कलर फिलिंग नहीं होगी। तो हम इस शेप को सेलेक्ट करते हैं। ये देखिए, ये शेप ऐसे हमारे सामने ओपन हो गई। इसको थोड़ा लंबा करके ये स्मॉल कर लेते हैं और इसका बैकग्राउंड कलर चेंज करता हूँ। इसका बैकग्राउंड कलर मैं पिंक कर देता हूँ। अब मुझे इसके ऊपर कुछ टेक्स्ट लिखना है तो मैं इसको टेक्स्ट टेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ और सब हेडिंग सेलेक्ट करता हूँ और उसके बाद मैं टेक्स्ट लिखना स्टार्ट करता हूँ। ये देखिए, ये टेक्स्ट को इसमें मूव करता हूँ, इसका साइज़ चेंज करूँगा ताकि ये मोर विजिबल हो और फ़ॉन्ट का स्टाइल भी चेंज करता हूँ। आप लेटर स्पेसिंग चेंज कर सकते हैं, लाइक स्पेसिंग बढ़ा सकते हैं। अगर एक से ज़्यादा लाइंस हैं तो आप इसमें लाइंस भी बढ़ा सकते हैं। अगर आपको इसको शेडो देना है तो आप इसकी शेडोइंग भी कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि हम इसमें ग्राफिक्स कैसे ऐड कर सकते हैं। तो आप इधर ग्राफिक्स पे क्लिक करें, इसमें डिफरेंट आइकॉन्स मिल जाएंगे, डिफरेंट फ़ोटोज़ मिल जाएंगी और ख़ुद आप अपने आइकन्स भी अपलोड कर सकते हैं। तो मैं इधर सर्च करता हूँ जैसे YouTube. जैसे ही मैं YouTube सर्च करता हूँ, डिफरेंट YouTube के icon free of cost available हैं। तो आप इसको सेलेक्ट करिए और ये आपको यहाँ मिल जाएगा। आप इसको रीसाइज़ कर लें। अगर आपको शेप चेंज करनी है, यू कैन शेप चेंज कर सकते हैं इसकी शेप, और ग्राफिक्स भी ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपका चैनल फैशन से रिलेटेड है तो आप फैशन सर्च कीजिए और आपको फैशन की डिफरेंट चीज़ें मिल जाएंगी यहाँ पर। जैसे कि मेरे फैशन में मैं शूज़ से रिलेटेड बात करता हूँ तो मैं ये सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसको कहीं पर भी जहाँ मुझे लगता है ये अच्छा लगेगा वहाँ मैं इसको डिस्प्ले कराता हूँ। अगर हम इस पूरे बैकग्राउंड को चेंज करना चाहते हैं तो हमें इस बैकग्राउंड के बटन पर क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पे हम जो ऑलरेडी फ़ोटोज़ पड़ी हैं उनको सेलेक्ट कर सकते हैं या पैटर्न्स ले सकते हैं, बैकग्राउंड पैटर्न्स। जैसे कि अगर मैं ये पैटर्न लूँ या फिर ये, या मैं अपनी खुद की पिक्चर्स अपलोड कर सकता हूँ।
तो ये सब काम बहुत आसानी से किए जा सकते हैं। पर अगर मुझे ये बैकग्राउंड रखना है और इसका कलर चेंज करना है तो मैं इधर इफेक्ट्स पे आऊँगा। इफेक्ट्स पे क्लिक करने के बाद मैं यहाँ से इसका कलर तब्दील कर सकता हूँ। ये देखिए, जैसे ही मैं इसका कलर ओवरले चेंज करूँगा, इसका कलर चेंज होना शुरू हो जाएगा। यहाँ से मैं इसका थीम लाइट और डार्क कर सकता हूँ। अगर मुझे बैकग्राउंड ब्लर करना है तो मैं इसे ब्लर भी कर सकता हूँ। इसकी ब्राइटनेस इंक्रीज़ और डिक्रीज़ भी की जा सकती है। तो हमने इस वीडियो में जाना कि बैकग्राउंड कैसे चेंज करते हैं, उसके इफ़ेक्ट्स कैसे लाते हैं, टेक्स्ट को कैसे लगाते हैं और टेक्स्ट के कलर कैसे चेंज करते हैं, ग्राफिक्स क्या है, कैसे ऐड करते हैं और शेप्स को कैसे ऐड किया जाता है। अब हमें ये जानना है कि अगर हमें इसको डाउनलोड करना है अपने YouTube चैनल के लिए तो क्या करना होगा। हमें इस डाउनलोड बटन के ऊपर क्लिक करना होगा। मैं जैसे इस पर क्लिक करूँगा डिफरेंट ऑप्शंस आएंगी, तो मैं वेब ऑप्टिमाइज जेपैक की ऑप्शन चूज़ करूँगा। जैसे इसको चूज़ करूँगा वो मुझे कहेगा कि अपग्रेड करें अपने अकाउंट को, क्योंकि मैं ऑलरेडी अपनी डाउनलोड लिमिट रीच कर चुका हूँ फॉर अ मंथ, जो कि पाँच या छः डाउनलोड्स हैं। पर नॉर्मली अगर आप थंबनेल्स क्रिएट कर रहे हैं तो आपको एवरी डे वन और टू थंबनेल्स डाउनलोड करने पड़ते हैं और उसके लिए आपको इनको पैसे देने पड़ेंगे, जो कि ten pound per month, ten dollar per month है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। तो इसका तरीक़ेकार ये है कि आप इनको इनके साथ मेंबरशिप ना कराएं, बल्कि मैं आपको एक ऐसा तरीका बताता हूँ जिससे आप इसको फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। आइए देखते हैं ये कैसे मुमकिन है। तो डिफरेंट मशीन्स, लैपटॉप्स और मैक्स के ऊपर जो है वो स्निपिंग टूल्स या रिकॉर्डिंग टूल्स मौजूद होते हैं। जैसे कि मैं विंडोज़ पे काम कर रहा हूँ तो विंडोज़ के पास स्निपिंग टूल ऑलरेडी से मौजूद है, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट आता है विंडोज़ सेवन से लेके विंडो टेन तक। सो मैं स्निपिंग टूल ओपन करता हूँ। स्निपिंग टूल ओपन करने के बाद ये विंडो नज़र आती है। इस पर न्यू पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही न्यू पे क्लिक करता हूँ मुझे एक सिलेक्शन टूल मिल जाता है, तो मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ। इसको सेलेक्ट करने के बाद ये कट होके मेरे पास आ गया। इसके बाद मैं इसको सेव एज करता हूँ। सेव एज करने के बाद मैं इसको अपनी लोकल मशीन के ऊपर सेव कर लूँगा। किसी कोई भी नाम दे सकते हैं आप इसको। ये सेव हो गया। अब हमने देखना है कि हम इसको अपने YouTube चैनल के ऊपर कैसे अपलोड कर सकते हैं। तो आप अपने चैनल के ऊपर जाएंगे। आप जब इसके ऊपर होवर करेंगे तो आपको ये ऑप्शन नज़र आएगी कस्टमाइज़ चैनल की। आप कस्टमाइज़ चैनल पर क्लिक कीजिए।
उसके बाद जैसे ही अपने artwork के पास जाएंगे, यहाँ से एडिट का बटन नज़र आ रहा है। ये एडिट बैनर के लिए एडिट एडिट करता है और ये लोगो के लिए एडिट करता है। तो हम बैनर के लिए एडिट पे क्लिक करेंगे और एडिट channel art पे क्लिक करेंगे और फिर हम सेलेक्ट कर सकते हैं जहाँ पर हमने इसको सेव किया है। तो हम इसको जहाँ पे हमने सिलेक्शन की है, जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने ये सेलेक्ट किया था, तो मैं इसको यहाँ से सेलेक्ट कर सकता हूँ। क्योंकि ये डेमो पर्पस के लिए था, मुझे अपना चैनल का artwork चेंज नहीं करना, तो मैं इसको चेंज नहीं कर रहा। पर आप जैसे ही इस पर डबल क्लिक करेंगे आपका artwork ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा और आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। तो ये था इस वीडियो में कि आप artwork कैसे क्रिएट कर सकते हैं, आप इसको अपलोड कैसे कर सकते हैं। अगर आपको और मालूमात artwork के बारे में चाहिए तो मुझे कमेंट्स कर दीजिए, मैं और वीडियो बना के आपके साथ शेयर कर दूंगा। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। चैनल के साथ बने रहिए, सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर लीजिए। Thank you very much.